इसी चर्चा में आज हमारे साथ कांग्रेस से ब्लॉक अध्यक्ष डॉक्टर टीके धर जी जुड़े हुए हैं। आइए इनसे गत विगत दिनों में जो उपचुनाव संपन्न हुआ है भांडेर विधानसभा सीट को लेकर उनसे चर्चा करते हैं। डॉक्टर साहब जी, SNI में आपका स्वागत है।
नमस्कार।
जैसा कि 3 नवंबर को भांडेर विधानसभा की सीट पर उपचुनाव संपन्न हुआ है और ज़्यादातर जहां जो देखा गया है कि जनता साइलेंट मोड में नज़र आई, इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
जनता जो देख रही थी कि मध्य प्रदेश के जनादेश के साथ किस तरह का व्यवहार भारतीय जनता पार्टी ने किया है, लोकतंत्र का मजाक उड़ाते हुए इन्होंने लोकमत को खरीदकर एक स्थायी सरकार को अस्थिर सरकार अस्थिर करने का कोशिश किया, जिसमें ये कामयाब हुए। अब भारतीय जनता पार्टी पुनः ये सोच रही है कि येन केन प्रकारण हमें सत्ता में बना रहना है, इसके लिए चाहे हमें फिर से दोबारा एक बार खरीद फरोख्त करना पड़े। भारतीय जनता पार्टी लोकतंत्र पे विश्वास नहीं है उसका, लोकतंत्र का मजाक उड़ाते हैं और लोकतंत्र का सम्मान नहीं कर रहे हैं।
जनता जनता का रुझान आपको किस पार्टी की तरफ दिखाई दे रहा है?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने जो लोकतंत्र का अपमान किया है, जो जनमत का अपमान किया है, उससे जनता रुष्ट है। मध्य प्रदेश के किसान रुष्ट है, मध्य प्रदेश के युवा बेरोजगार रुष्ट है, मध्य प्रदेश के वृद्ध लोग परेशान हैं। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो जनता ने जो साइलेंट मोड में आके वोट किया है वो भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ वोट किया है और मुझे पूरा विश्वास है जनता पर।
जैसा कि भारतीय जनता पार्टी के लोगों का कहना है कि हम भांडेर विधानसभा पर जीत फिर से करेंगे, सत्ता में फिर से आकर बैठेंगे, इस आधार पर क्या मतलब यानी कि वो किस आधार पर कह रहे हैं, इस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है?
ये भारतीय जनता पार्टी का दुआ स्वप्न है। भारतीय जनता पार्टी समझ रही है कि हम बुरी तरह से हार रहे हैं। उन्होंने फर्जी वोटिंग की कोशिश किया, यहाँ तक कि ईवीएम मशीन तक अपने कब्जे में लेने की कोशिश की, लेकिन हमारे कार्यकर्ताओं के सजगता की वजह से वो अन्याय नहीं कर पाए। तो भारतीय जनता पार्टी ये अच्छी तरह से समझ रही है कि हम चुनाव बुरी तरह से हार रहे हैं, इसीलिए हमारे कमलनाथ जी ने आशंका व्यक्त किया है कि भारतीय जनता पार्टी पुनः खरीद फरोख्त कर सकती है। इसमें प्रशासन को ध्यान देना जरूरी है, चुनाव आयोग को ध्यान देना जरूरी है कि भारतीय जनता पार्टी जो खेल खेलकर एक बार सत्ता प्राप्त कर चुका है वो खेल अब ना खेल पाए। इसके पूर्व भी जब कमलनाथ जी ने जब हमारी कांग्रेस की सरकार बनी थी तो जो हमारा वचन पत्र बना था, जो हमारा चुनावी घोषणा पत्र था, उस पर एक एक करके काम करना शुरू किया था। भारतीय जनता पार्टी को लगा कि अगर वचन पत्र के अनुसार अगर कांग्रेस ने काम कर दिया तो भारतीय जनता पार्टी का लोकप्रियता निश्चित रूप से गिरेगी, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने इस पंद्रह वर्षों में शिवराज सरकार का जो तेरह साल का कुशासन रहा उससे जनता त्रस्त हो गई। इन्होंने बारह साल पहले कहा था कि मैं किसानों की आय दुगनी करूंगा, तो आज अगर देखा जाए, आज की परिदृश्य में देखा जाए तो पहले से बदतर स्थिति में है किसान। आय दोगुनी होना तो दूर की बात है, उनको समर्थन मूल्य से भी कम मूल्यों में वो ठगने के लिए मजबूर हो रहा है। तो ऐसी ठगी सरकार अब दोबारा वापस नहीं आएगा, ये किसानों ने ठान लिया है। और हम कार्यकर्ताओं का संकल्प तो है ही कि भारतीय जनता पार्टी जैसा जन विरोधी पार्टी को सत्ता से बाहर बेदखल करना है, जिससे कि अपने प्रदेश में अमन और सुख चैन कायम हो सके।
SNI में बात करने के लिए धन्यवाद। जैसा कि आप देख सकते हैं कि 3 नवंबर को भांडेर विधानसभा की सीट पर उपचुनाव संपन्न हुआ है और भांडेर विधानसभा की सत्ता का हकदार कौन हुआ ये तो ईवीएम में कैद हो चुका है, जो 10 तारीख के बाद निकल कर सामने आएगा कि जनता ने विकास के लिए किसे अपना प्रतिनिधि चुना हुआ है। SNI के लिए लोकेश मिश्रा की खास रिपोर्ट।
आप देख रहे हैं saksham news india, सबसे पहले सबसे तेज।